जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों, आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट में एक अक्सर सवाल पूछा जाता है, आपका जो भी ऑप्शनल सब्जेक्ट हो, मैं यहाँ पे एग्जांपल दे रहा हूँ। एग्जांपल जैसे हिंदी शिक्षण के उद्देश्यों का सविस्तार वर्णन कीजिए। दोस्तों, इससे संबंधित प्रश्न जरूर आएंगे आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट्स में। अब वो डिपेंड करता है एक नंबर में आए, आठ नंबर में आए या पंद्रह नंबर में आए, लेकिन हाँ, इससे सवाल आपके आएंगे, जरूर आएंगे। तो हम यहाँ पे एग्जाम्पल्स के तौर पे देखेंगे, हिंदी शिक्षण के उद्देश्यों का सविस्तार वर्णन करिए कि आप स्कूल में अगर हिंदी पढ़ाते हैं तो इसका उद्देश्य क्या है, इसका एम क्या है, इसका लक्ष्य क्या है। तो आइए इसको शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं हिंदी शिक्षण के उद्देश्य के बारे में। दोस्तों तो दोस्तों जिस भी विषय का आपका शिक्षण उद्देश्य पूछे, पहले उस विदेश उस उस विषय के बारे में थोड़ी सी व्याख्या करिएगा, उस विषय के महत्व को थोड़ा बताइएगा। जैसे हिंदी के बारे में हमने लिखा है कि राष्ट्र के पुनर्निर्माण के कार्य में भाषा शिक्षण का विशेष महत्व है। भाषा के माध्यम से छात्र ज्ञान विज्ञान के अनेक विषयों का अध्ययन करते हैं। यदि छात्र भाषा छात्र का भाषा पर अधिकार नहीं होगा तो वह ज्ञान के क्षेत्र में प्रगति नहीं कर पाएंगे। भाषा ही हमारे चिंतन का का आधार भी है। किसी भी जनतंत्र की सफलता उनके नागरिकों के चिंतन के चिंतन पर ही निर्भर करती है। ठीक है, संस्कृत के बारे में भी पूछे तो खुद एक संस्कृत भी एक भाषा है, तो आप संस्कृत के बारे में भी सेम शब्द लिख सकते हैं। ठीक है, अब आइए चलते हैं इसके उद्देश्य के बारे में। तो हिंदी के सामान्य उद्देश्य की बात करें तो हिंदी के उद्देश्य क्या होते हैं। ये सामान्य उद्देश्य क्या है दोस्तों, साधारण तौर पे अगर आपसे आठ नंबर में पूछता है तो आप इसको लिखिए और उसके बाद उसके सामान्य उद्देश्य को लिखिए। सामान्य उद्देश्य का मतलब हिंदी पढ़ाने का हमारा उद्देश्य क्या होना चाहिए, जो बच्चों हैं वो बच्चे को शुद्ध बोलने तथा शुद्ध लिखने का ज्ञान आ जाए। ठीक है, हिंदी पढ़ाने का यही तो उद्देश्य है। सरल एवं प्रभावपूर्ण तथा स्पष्ट भाषा में अपने भाव और अनुभूतियों एवं विचारों को व्यक्त करना। सिंपल सी बात है कि सरल और स्पष्ट भाषा में अपने भाव और विचारों को व्यक्त कर सके। ठीक है, दूसरों की लिखी हुई भाषा को समझने की योग्यता उत्पन्न करना, भाषा को हाव भाव के साथ एवं आरोह अवरोह के साथ वचन करने मतलब बातचीत करने की कला का ज्ञान हो जाए। ठीक है, विद्यार्थियों के ज्ञान, विवेक एवं चरित्र का विकास करना हिंदी का उद्देश्य है। पठन पाठन के प्रति रुचि उत्पन्न करना क्या है हिंदी भाषा का उद्देश्य। ठीक है, छात्रों को सत्य साहित्य की रचना के योग्य बनाना तथा मानव जीवन की विभिन्न परिस्थितियों का अध्ययन कराकर उन्हें भावी जीवन के लिए तैयार करना। बच्चे को जब हिंदी की जानकारी रहेगी तो हिंदी में लिखे गए जो भी साहित्य रचनाएं हैं वो वो पढ़ने के योग्य हो जाएंगे और उसको अध्ययन करके क्या होंगे, अपने जीवन की परिस्थितियों की आगे आने वाली परिस्थितियों के लिए वो तैयार रहेंगे, मजबूत बनेंगे। तो ये हिंदी शिक्षण का उद्देश्य है। छात्रों को लोकोक्तियों एवं मुहावरों का ज्ञान दिलाना। ठीक है दोस्तों, छात्रों में क्रमबद्ध विचार करने, भाव को अभिव्यक्त करने तथा ज्ञानार्जन के प्रति गहरी रुचि उत्पन्न करने का प्रयास करना। तो दोस्तों ये सारे हो गए हमारे सामान्य उद्देश्य हिंदी पढ़ाने के। आठ नंबर में आप ऐसे लिखिए। अब इस चीज़ को अगर आप एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो एक्सप्लेन कर सकते हैं कैसे, विद्यालय स्तर पर, मतलब विद्यालय हमारे जो स्तर हैं जैसे कि प्राथमिक स्तर, उच्च माध्यमिक स्तर या माध्यमिक स्तर, या फिर यहाँ पे हमारा उच्च माध्यमिक स्तर पर हिंदी भाषा को, ठीक है, तो यहाँ पे माध्यमिक और उच्च माध्यमिक।
ठीक है। तो इसकी बात करें, कहने का मतलब एक से पाँच तक, पाँच से आठ तक और आगे नौ से बारह तक कि इन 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 स्तरों में, विद्यालय के स्तरों में शिक्षा, हिंदी शिक्षण के क्या उद्देश्य होंगे, तो आप यहाँ से एक्सप्लेन करिए। विद्यालय स्तर पर हिंदी भाषा के उद्देश्य को तीन भागों में बांटा गया। माध्यमिक स्तर पर भाषा के शिक्षण के उद्देश्य, प्राथमिक माध्यमिक, यहाँ पे उच्च, अच्छा उच्च प्राथमिक, सही बात है, यहाँ पे उच्च प्राथमिक माध्यमिक स्तर, यहाँ पे या फिर केवल प्राथमिक स्तर भी कह सकते हैं, सॉरी केवल यहाँ पे माध्यमिक स्तर भी कह सकते हैं। तो माध्यमिक स्तर पर हिंदी भाषा और उच्च माध्यमिक स्तर पर हिंदी भाषा, इन तीन वर्गों में बांटा गया है। तो वन बाई वन देख लेते हैं बहुत आसान से। तो कक्षा एक से पाँच तक आप बच्चे को हिंदी पढ़ाएंगे तो उसका उद्देश्य क्या होगा, तो सबसे पहले पाँच तक क्या पढ़ाते हैं आप बच्चे को, ताकि वो उच्चारण ठीक से कर ले, ठीक है, ध्वनि की निर्माण निर्गम सही से कर ले, आत्मविश्वास का प्रभाव, उत्साह के साथ बोलने के कौशल का विकास करना, तो ये ये सारी चीज़ें होंगी। बच्चों को वर्ण, लिपि, शब्द समूह, वाक्य रचना का ज्ञान करना, बच्चों में पूर्ण मनोयोग से सुनने एवं सुनकर समझने की कौशल का विकास करना, सुने और समझें, बच्चों के शब्दावली, सूक्तियाँ, लोकोक्ति, मुहावरे का ज्ञान कराना, ये छोटे बच्चों की बात की जाएगी। बच्चों में सुंदर लेखना, शुद्ध वर्तनी एवं व्याकरण संबंध में वाक्य रचना का कौशल का विकास करना, बच्चों में अपने विचारों को मौखिक एवं लिखित रूप से व्यक्त करने की रुचि का विकास करना, बच्चों में शुद्ध एवं शिष्ट भाषा सीखने तथा इनकी सामान्य जानकारी प्राप्त करने की प्रवृत्ति का विकास करना। तो ये एक से पाँच तक में पढ़ाने के उद्देश्य से छोटे लेवल की बात है। अगर हम माध्यमिक स्तर की बात करें, मतलब थोड़ा सा बड़े, यहाँ से बात हो गई छः से आठ तक की, तो ठीक है, तो इसमें भी लिखिए कक्षा छः से आठ तक की शिक्षा को उच्च माध्यमिक, उच्च प्राथमिक शिक्षा कहते हैं या फिर माध्यमिक शिक्षा कहते हैं, ठीक है। अब आइए, प्राथमिक स्तर के बच्चों को भाषा के व्याकरण का ज्ञान कराना चाहिए तथा इसके साथ ही साथ साहित्य के भी, भी से भी परिचय कराना चाहिए। अतः इस स्तर पर भाषा शिक्षण में निम्नलिखित होना चाहिए। थोड़ा सा मतलब लेवल बढ़ गया, ठीक है दोस्तों। चलिए इसमें क्या हो गया, इसमें छात्रों को हिंदी के पाठ्य पुस्तक के माध्यम से मानव उपयोगी ज्ञान कराना, छात्रों में शब्दों के शुद्ध उच्चारण, शुद्ध वर्तनी, वाक्य रचना के नियम एवं विराम चिन्हों का प्रयोग स्पष्ट कराना, ठीक है, थोड़ा सा आप लेवल बढ़ा देंगे। छात्रों में सुंदर लेखन एवं व्याकरण समस्त व्याकरण पूर्ण वाक्य रचना के कौशल का विकास करना, छात्रों में उचित ध्वनि प्रवाह एवं धैर्य के साथ कौशल का विकास करना और छात्रों में मातृभाषा एवं उसके साहित्य अध्ययन के प्रति रुचि का विकास करना और छात्रों में दूसरों के मौखिक या लिखित रूप से अभिव्यक्त विचारों को जानने की रुचि का विकास करना और छात्रों के में भाषा एवं उसके साहित्य के प्रति आदरपूर्ण भाव का निर्माण करना। तो ये थोड़ा सा और लेवल की बात हो गई। छः से आठ तक के बच्चों के पढ़ाने में आप क्या-क्या सावधानियां रखेंगे, आपके उद्देश्य क्या होंगे। अगर हम बात करें उच्च माध्यमिक स्तर मतलब नौ से दस, ठीक है, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, कक्षा नौ से दस को उच्च माध्यमिक या माध्यमिक शिक्षा भी कहा जाता है। इस स्तर तक भाषा का पर्याप्त ज्ञान हो जाता है। माध्यमिक अधिक माध्यमिक शिक्षा अधिकतर बच्चों को पूर्ण शिक्षा होती है, ये तो कंप्लीट शिक्षा, भाषा की जानकारी का दसवीं तक तो बच्चे को संपूर्ण रूप से आ जाती है। अब इसमें क्या होगा, इसलिए इस स्तर पर बच्चों को भाषा के व्यवहारिक प्रयोग के समर्थन निपुण बना देना चाहिए, ठीक है।
साहित्यिक भाषा का भी ज्ञान करा देना चाहिए। इसके अतिरिक्त उन्हें व्याकरण का भी व्यवस्थित ज्ञान करा देना चाहिए एवं उच्च संप्रेषण कौशल, संप्रेषण का मतलब कम्युनिकेशन, बात करने की चीज़, उच्च संप्रेषण कौशल विकसित कर देना चाहिए। अतः इस दृष्टि से इस स्तर पर भाषा शिक्षण के निम्नलिखित उद्देश्य होने चाहिए। कौन कौन से दोस्तों, अब आइए। छात्रों के पठन कला की निपुणता के लिए विकास करना, मतलब अच्छे तरीके से, पूरे तरीके से निपुण होके छात्रों को उचित गति के साथ लिखने, मतलब इतना धीरे भी नहीं लिखे, मतलब प्रॉपर लिख सके हो। छात्रों के क्षेत्रीय लोकोक्ति मुहावरे का संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। छात्रों को निबंध, संवाद, सारांश, पत्र इत्यादि लिखने की कला कुशलता से उत्पन्न होनी चाहिए। दसवीं कक्षा में बच्चा आ गया तो उसको इतना सब तो आना चाहिए। छात्रों के व्याकरण संबंधी नियमों का पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। छात्रों में मौन वाचन की आदत, मतलब मौन वाचन मतलब बिना बोले, बिना रटे, जैसे बचपन में रटे, क्या बच्चे कैसे रटते हैं, क से कबूतर, ख से खरगोश, ग से गमला। अब यहाँ नहीं, यहाँ पे बच्चों को मौन वाचन, ठीक है, मतलब आराम से धीरे से खामोश रह के भी क्या मौन वाचन, मतलब मौन मौन रह के पढ़ने की आदत का विकास करना था तथा मौन वाचन के माध्यम से तथ्यों को ग्रहण करने की क्षमता उत्पन्न करना चाहिए, ठीक है। कुछ और है, छात्रों में भाषा के अधिक से अधिक अध्ययन का प्रेरणा उत्पन्न करना चाहिए। छात्रों में व्याकरण संबंधी सूत्रों का उच्चारण एवं सृजनात्मक क्षमता की वृद्धि करनी चाहिए, क्रिएटिव, ठीक है, इसकी क्षमता की वृद्धि करनी चाहिए। बच्चे अपने तरीके से कैसे, क्योंकि एक ही चीज़ को लिखने के कई तरीके होते हैं, तो बच्चों को इतना क्रिएटिव बना दीजिए कि बहुत अच्छे से लिखें। छात्रों में चिंतन की प्रवृत्ति का विकास करना, छात्रों को भाषा के व्यवहारिक विश्लेषण में निपुण बनाना और छात्रों को व्यवहारिकता का ज्ञान कराना तथा अन्य विषयों का साहित्यिक अध्ययन करना कि योग्य बना देना चाहिए बच्चों को, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गई, आप अगर हिंदी शिक्षण के उद्देश्य के बारे में तो आपको कंटेंट बहुत अच्छे मिल चुके हैं, मतलब बहुत सारे पॉइंट मैंने आपको बता दिए, ठीक है। तो आपको अगर किस लेवल में पूछता है ये बहुत इंपॉर्टेंट रखता है कि यह सब्जेक्ट कितने नंबर में पूछता है। अगर 8 नंबर में पूछे तो आराम से इसके अर्थ की व्याख्या करिए और यहाँ से लिख दीजिए, या फिर वो जो 3 पॉइंट है उसको लिख दीजिए। 15 नंबर में पूछता है तो ये सारी चीज़ें लिखेंगे, बहुत अच्छा मार्क्स मिलेगा आपको। और अगर केवल 1 नंबर में पूछता है तो 1 नंबर में आप केवल दो, ये इसमें से चार पाँच पाँच पॉइंट लिख देंगे, काम हो जाएगा। लेकिन हाँ, इससे प्रश्न आते ज़रूर हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न था दोस्त कि हिंदी शिक्षण के उद्देश्यों का सविस्तार वर्णन कीजिए। मैं उनके उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आई होगी और हिंदी शिक्षण के उद्देश्यों को आप आसानी से लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? वीडियो कैसी लगी हो कमेंट में अपनी राय जरूर दे दोस्तों। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल से जुड़ें और अपने अन्य दोस्तों तक शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।